हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel AK tech point पर। फ्रेंड्स, अब तक जो आपको voter card मिलता था वो आपको एक मामूली voter card था, उसमें कोई भी सिक्योरिटी फीचर्स नहीं था। परंतु अब इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा एक नया हाईटेक voter card का डिजाइन तैयार कर दिया गया है, जिसमें आपको आधार कार्ड की तरह ही बहुत सारे सिक्योरिटी फीचर्स देखने को मिलेंगे। हाईटेक voter card के लिए आपको अपने voter card में अपना आधार कार्ड लिंक करना होगा। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कि आप अपने voter card में अपना आधार नंबर कैसे लिंक कर सकते हैं। जानने के लिए बने रहिएगा वीडियो के अंत तक। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है जिसका नाम है वोटर हेल्पलाइन। आपको सर्च पर क्लिक कर देना है, आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। मैंने पहले से ही डाउनलोड कर रखा है तो हम इसे ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर मैं कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। इसके बाद आपको यहाँ पर मैं अपने आधार नंबर को लिंक करने के लिए यहाँ पर मैं वोटर रजिस्ट्रेशन पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर मैं फॉर्म 8 पर आपको क्लिक करना है। फ्रेंड्स, यदि आप अपने यूजर आईडी पासवर्ड पहले से ही बना रखे हैं तो यहाँ पर मैं आपको अपने मोबाइल नंबर को फिलअप करना है। यदि आपके पास यूजर आईडी और पासवर्ड नहीं है तो यूजर आईडी और पासवर्ड कैसे बनाते हैं ये मैंने आपको दूसरे वीडियो में बता दिया है, जिसे आप आई टैब पर क्लिक करके देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर को फिलअप करना है। इसके बाद आपको सेंड OTP पर आपको क्लिक कर देना है। आपको फ्रेंड्स यहाँ पर मैं OTP को फिलअप करना है इस वाले बॉक्स में, और इस वाले बॉक्स में आपको पासवर्ड को फिलअप कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर मैं लॉगिन now वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। लॉगिन पर क्लिक करते ही यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा लॉगिन हो गया है। इसके बाद आपको फिर से वोटर रजिस्ट्रेशन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर मैं फॉर्म 8 पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको let's start पर क्लिक कर देना है। फ्रेंड्स, यदि आपके पास वोटर आईडी नंबर है तो आपको यस पर क्लिक करके आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपने वोटर आईडी नंबर को आपको फिलअप कर देना है। इपिक नंबर मैंने फिलअप कर दिया है। यहाँ पर फेच डिटेल्स पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा रिकॉर्ड फाउंड कर लिया गया है। इसके बाद आपको प्रोसीड पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपका सारा डिटेल्स खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है, जिसमें यहाँ पर मैं आपको यहाँ पर मैं अपने आधार नंबर को फिलअप कर देना है। इसके बाद नीचे में यहाँ पर मैं मोबाइल नंबर को फिलअप कर देना है। मोबाइल नंबर आप अपने किसी रिलेटिव का भी दे सकते हैं। यहाँ पर अपना ईमेल आईडी को फिलअप कर देना है। सभी चीज़ों को फिलअप करने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने फॉर्म का एक प्रीव्यू खुल करके आ जाएगा। आपको इसको पूरा से एक बार दोबारा चेक कर लेना है। चेक करने के बाद आपको यहाँ पर मैं करना है कंफर्म। कंफर्म पर करने के बाद आपका ये फॉर्म यहाँ पर मैं सबमिट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा फॉर्म सब सक्सेसफुली सबमिट हो गया है और यहाँ पर मैं आपको एक रेफरेंस नंबर जनरेट हो जाएगा। आपको इस रेफरेंस नंबर को कॉपी कर लेना है, क्योंकि इस रेफरेंस नंबर के माध्यम से ही आप अपने एप्लीकेशन के स्टेटस को ट्रैक कर पाएंगे। अपने एप्लीकेशन के स्टेटस को ट्रैक करने के लिए आपको एक्सप्लोर के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर अपने रेफरेंस आईडी को फिलअप कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको ट्रैक स्टेटस पर क्लिक कर देना है।
ट्रैक स्टेटस पर क्लिक करते हैं यहाँ पर आपका यहाँ पर मैं स्टेटस ट्रैक हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा अभी सबमिट फॉर्म हो चुका है और नीचे में यहाँ पर आपको सारा डिटेल्स देखने को मिल जाएगा। और नीचे में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसके बाद यहाँ पर मैं BLO appoint करेगा, इसके बाद फिर फील्ड वेरीफाइड होगा, इसके बाद मेरा एप्लीकेशन एक्सेप्ट हो जाएगा। यदि आपका एप्लीकेशन किसी कारण से रिजेक्ट हो जाता है तो आपको सेम प्रोसेस से दोबारा से अप्लाई कर देना है। तो I hope आपको ये पता चल गया होगा कि आप अपना वोटर आईडी कार्ड में अपने आधार कार्ड को कैसे लिंक कर सकते हैं। यदि वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फ्रेंड्स, यदि आपको कोई भी क्वेश्चन रहता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाते रहने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाला वीडियो आप मिस न कर सके। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।